Hello friends, RISHIKA GK GS में आप लोगों का स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए दस हज़ार One Liner Question की सीरीज लेके आए हैं, जिसके जरिए सभी विषयों को कवर किया जाएगा और ये Civics का पार्ट टू है। अगर इस सेशन की PDF चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल RISHIKA GK GS को ज्वाइन कर सकते हैं और मोर वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर वन, यदि भारत का राष्ट्रपति पद त्याग करना चाहता है तो उसे पद त्याग का पत्र किसे भेजना पड़ता है? तो उपराष्ट्रपति को ये पत्र भेजना पड़ता है। वित्त आयोग का गठन होता है। वित्त आयोग का गठन संविधान के प्रावधानों के अंतर्गत होता है। दसवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो दसवें वित्त आयोग के अध्यक्ष के सी पंत थे। भारत के संविधान में अवशिष्ट शक्तियां किसमें निहित है? तो भारत के संविधान में अवशिष्ट शक्तियां संसद में निहित है। भारतीय संविधान के अंग नीति निर्देशक सिद्धांतों का स्रोत क्या है? तो नीति निर्देशक सिद्धांत आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान संशोधन की प्रक्रिया दी गई है? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है। समाजवाद वह टोपी है जो सुविधानुसार पहनी जा सकती है, यह कथन किस प्रसिद्ध आलोचक का है? तो यह सी एम जोड़ का यह कथन है। किस एक्ट के तहत भारत सचिव की स्थापना हुई थी? तो भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ अंठावन के तहत भारतीय सचिव की स्थापना हुई थी। परिसीमन आयोग का पदेन सदस्य कौन होता है? तो मुख्य चुनाव अधिकारी परिसीमन आयोग का पदेन सदस्य होता है। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद में यह उक्ति की केंद्रीय कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग में कोई व्यवधान न उपस्थित हो, यह उल्लिखित है? तो यह अनुच्छेद दो सौ सत्तावन में ये वर्णित है। सार्वजनिक लेखा समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? तो कुल सात सदस्य होते हैं। किस संविधान संशोधन के तहत लोकसभा का कार्यकाल छह वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया है? तो ये चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत किया गया है। संविधान में मूल कर्तव्यों से संबंधित प्रावधान किस समिति की संस्तुतियों के आधार पर सम्मिलित किए गए हैं? तो ये स्वर्ण सिंह समिति के संस्तुतियों के आधार पर सम्मिलित किए गए हैं। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में अभी तक कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? तो मात्र एक बार भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किया गया है। वह कौन सा अनुच्छेद है जिसके प्रावधानों के अंतर्गत अपवाद स्वरूप भारत सरकार द्वारा द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकरण प्रदान किया जाता है? तो ये अनुच्छेद 18 के तहत ये किया जाता है। किस संविधान संशोधन के तहत सिक्किम को भारत का बाईसवां राज्य घोषित किया गया? तो छत्तीसवां संविधान संशोधन 1975 के तहत सिक्किम को बाईसवां राज्य घोषित किया गया है। नेक्स्ट, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा है? तो ये संवैधानिक उपचारों के अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने हृदय एवं आत्मा कहा है। भारतीय संविधान संविधान सभा में कब अंगीकृत किया गया था? तो ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा अंगीकृत, सॉरी, भारतीय संविधान अंगीकृत किया गया था। सरकारिया आयोग किस विषय से संबंधित था? तो ये अनुच्छेद 85 के अंतर्गत केंद्र राज्य संबंध की जांच से संबंधित था। नेक्स्ट, भारतीय संविधान में प्रदत्त मूलभूत अधिकारों को निलंबित करने वाली सत्ता है, तो ये राष्ट्रपति है। भारतीय संविधान में किस संशोधन द्वारा नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है? तो ये बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया है। योजना आयोग का गठन 1950 में किसके द्वारा हुआ? तो ये मंत्रिमंडल के निर्णय के द्वारा हुआ था। संविधान सभा के सदस्यों को किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया? तो प्रांतों की विधान सभाओं ने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया था। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? तो ये दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई है? तो ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई है। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन संविधान के किस भाग में निहित है? तो भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन है। दल बदल विरोधी कानून संविधान का कौन सा संशोधन संबंधित है? तो ये बावनवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी से संबंधित है। नेक्स्ट, लोकसभा की सदस्यता हेतु न्यूनतम आयु सीमा कितनी है? तो ये 25 वर्ष है। सतासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन का आधार किस जनगणना को निश्चित किया गया है? तो ये 2001 की जनगणना को निश्चित किया गया है। मूल अधिकार एवं राज्य नीति निर्देशक तत्वों में क्या अंतर है? तो मूल अधिकार योग्य है जबकि नीति निर्देशक तत्व योग्य नहीं है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के अनुसार राजनीतिक शक्ति का आधार है, तो भारत की जनता राजनीतिक शक्ति का आधार है। मिनी कॉन्स्टिट्यूशन किसे कहा जाता है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है, यानी छोटा संविधान। भारतीय संविधान किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करता है? तो ये एकल नागरिकता प्रदान करता है। किस संविधान संशोधन में संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किया गया है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में भारत के संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किया गया है। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। नेक्स्ट, तो थैंक यू दोस्तों, आज का सेशन यहीं समाप्त होता है। मेरा अगर ये सेशन अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें।